दोस्तों, यदि आप लोग Jos Buttler को एक अच्छा बल्लेबाज मानते हैं और Jos Buttler की बल्लेबाजी को देखना पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों, आज का मैच जो राजस्थान और दिल्ली के बीच खेला गया, इसमें दिल्ली की टीम 15 रनों से हार गई। जी हां दोस्तों, राजस्थान रॉयल्स ने दिल्ली कैपिटल्स को 15 रन से हराकर सीजन की पांचवी जीत हासिल की। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेले गए मैच में राजस्थान ने 222 रनों का सफलतापूर्वक बचाव किया। दिल्ली की टीम 20 ओवर में 8 विकेट खोकर सिर्फ 207 रन ही बना पाई। जी हां दोस्तों, दोस्तों आज IPL 2022 के 15वें सीजन का आज चौंतीसवां मुकाबला मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में दिल्ली कैपिटल्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला गया था, जिसमें राजस्थान की कमान संजू सैमसन के हाथों में थी तो वहीं दिल्ली की कमान ऋषभ पंत के हाथों में थी। दिल्ली के कप्तान ऋषभ पंत ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और उसके बाद यदि दोनों टीमों के खिलाड़ियों में बदलाव की बात की जाए तो कोई भी बदलाव नहीं किया। अपनी पुरानी टीम के साथ इस मैच में भी दोनों टीमें उतरी। राजस्थान की तरफ से Jos Buttler और Devdatt padikkal ने पारी की शुरुआत की और वहीं दिल्ली की तरफ से खलील अहमद ने पहला ओवर फेंका। Jos Buttler ने आक्रामक शुरुआत करते हुए पहले ही ओवर में दो चौके लगाए। उन्होंने खलील अहमद के ओवर की चौथी और छठी गेंद पर चौका लगाया और कुल आठ रन बटोरे। जब दूसरा ओवर शार्दुल ठाकुर लेकर आए तो राजस्थान शार्दुल ठाकुर के ओवर में एक भी रन नहीं बना सकी। शार्दुल ठाकुर ने शानदार गेंदबाजी करते हुए अपने पहले ओवर में कोई रन नहीं दिया, यानी कि शार्दुल ठाकुर ने अपना पहला ओवर मेडन ओवर फेंका। उसके बाद जब मुस्तफिजुर रहमान ओवर फेंकने आए तो Devdatt padikkal ने उनके ओवर में लगातार तीन चौके लगाए। मुस्तफिजुर के पहले ही ओवर में उन्होंने चौदह रन बटोर लिए और Jos Buttler बड़ी तेजी के साथ रन बना रहे थे। जब खलील अहमद ओवर फेंकने आए तो Jos Buttler ने आक्रामक रूप दिखाते हुए दो छक्के लगाए। राजस्थान को इस ओवर से पंद्रह रन का फायदा हुआ। राजस्थान ने अपने पहले पावर प्ले में चौवालीस रन बनाए बिना किसी विकेट के नुकसान पर। Jos Buttler और Devdatt padikkal की सलामी जोड़ी ने राजस्थान को मजबूत शुरुआत दिलाई। दोनों ने पहले विकेट के लिए अर्धशत की साझेदारी कर ली और राजस्थान के स्कोर को 50 के पार पहुंचा दिया। इस मैच में कुलदीप यादव का दूसरा ओवर काफ़ी महंगा साबित हुआ। उन्होंने इस ओवर में 15 रन खर्च किए। उनके इस ओवर में बटलर ने लगातार दो गेंदों पर एक छक्का और एक चौका लगाया और राजस्थान का स्कोर 9 ओवर के बाद 78 पर जीरो था।
और यहाँ पर दिल्ली की टीम एक विकेट लेने के लिए तरस रही थी, लेकिन राजस्थान रॉयल्स की तरफ से पडिक्कल और बटलर बड़ी तेज़ी के साथ रन बना रहे थे। बटलर ने शार्दुल के ओवर में फिर से नौ रन बटोरे और इसके बाद बटलर ने अपने अर्धशतक को भी पूरा कर लिया। Jos Buttler ने अपना शानदार फॉर्म जारी रखते हुए और एक अर्धशतक लगा लिया। उन्होंने 36 गेंदों में अपनी 50 पूरी की और 11 ओवर के बाद राजस्थान का स्कोर 104 के पार पहुंचा दिया। बटलर और पडिक्कल के बीच शतकीय साझेदारी हुई। इसमें उन्होंने दोनों ने मिलकर ललित के ओवर में 17 रन बटोरे और टीम का स्कोर 100 के पार पहुंचा दिया। Jos Buttler ने ललित के आखिरी ओवर में दो छक्के और एक चौका लगाया और कुल 18 रन बटोरे। पडिक्कल ने अपना अर्धशतक 31 गेंदों में पूरा किया। उन्होंने राजस्थान के लिए पहला और आईपीएल का अपना सातवां अर्धशतक लगाया। Jos Buttler ने कुलदीप यादव की जमकर धुनाई की और उनके तीसरे ओवर में दो छक्के और एक चौका समेत 18 रन बटोरे। लेकिन इसके बाद खलील अहमद ने पडिक्कल और Jos Buttler के बीच की साझेदारी को तोड़ दिया। खलील अहमद ने दिल्ली को पहली सफलता दिलाते हुए Devdatt padikkal को अपना शिकार बनाया। उन्होंने अपने तीसरे ओवर की पहली गेंद पर पडिक्कल को चौवन के स्कोर पर एलबीडब्ल्यू आउट कर दिया। इसके बाद बटलर ने अपना ये लगातार दूसरा शतक लगाया। राजस्थान रॉयल्स के सलामी बल्लेबाज Jos Buttler ने लगातार दूसरा और सीजन का तीसरा शतक लगा दिया। उन्होंने सत्तावन गेंदों पर आठ चौके और आठ छक्के की मदद से अपने आईपीएल कैरियर का चौथा शतक पूरा किया। इसके बाद वो बटलर 116 रन बनाकर आउट हो गए। मुस्तफिजुर रहमान ने आखिरकार बटलर के तूफान को रोकने में सफलता हासिल कर ही ली। मुस्तफिजुर रहमान ने अपने आखिरी ओवर की आखिरी गेंद पर बटलर को वार्नर के हाथों कैच करा दिया। बटलर ने आउट होने से पहले पैंसठ गेंदों पर 116 रन बनाए। इस दौरान उन्होंने नौ चौके और नौ छक्के लगाए। 19 ओवर के बाद राजस्थान का स्कोर 202 पर दो था। राजस्थान ने 20 ओवर को समाप्त होते होते 222 रन बना लिए और दिल्ली कैपिटल्स के सामने 223 रन का विशाल लक्ष्य रखा। इसके बाद जब दिल्ली इस लक्ष्य का पीछा करने उतरी तो दिल्ली की तरफ से सलामी बल्लेबाज डेविड वार्नर और पृथ्वी शाह ने टीम की तेज शुरुआत दिलाई, लेकिन कुछ समय बाद डेविड वार्नर आउट हो गए। प्रसिद्ध कृष्णा ने राजस्थान को पहली सफलता दिलाते हुए दिल्ली को एक बहुत ही बड़ा झटका दिया। प्रसिद्ध ने अपने दूसरे ओवर की तीसरी गेंद पर वार्नर को सैमसन के हाथों कैच करा दिया और वार्नर 14 गेंदों पर 28 रन बनाकर आउट हो गए। इसके बाद सरफराज खान भी आउट हो गए। रविचंद्रन अश्विन ने अपने पहले ही ओवर में पहला शिकार कर लिया। उन्होंने पहली गेंद पर सरफराज खान को प्रसिद्ध कृष्णा के हाथों कैच करा दिया। इसके बाद दिल्ली ने 50 रन अपने पूरे कर लिए। पहले पावर प्ले में दिल्ली ने 55 रन बनाए, लेकिन इस दौरान उनके दो विकेट भी गिर गए।
अश्विन ने अपने पहले ओवर में सात रन देकर एक विकेट लिया और इसके बाद जब ओबेड मकॉय अपना दूसरा ओवर लेकर आए तो वह ओवर उनका बहुत ही महंगा साबित हुआ। उन्होंने इस ओवर में कुल 26 रन लुटाए। उनके ओवर में पृथ्वी शाह और ऋषभ पंत ने मिलकर तीन चौके और एक छक्का लगाया और पंत और शाह के बीच अर्धशत की साझेदारी हुई। लेकिन कुछ समय बाद दिल्ली को दूसरा झटका भी लग गया पृथ्वी शाह के रूप में। अश्विन ने अपने तीसरे ओवर की आखिरी गेंद पर पृथ्वी शाह को सैंतीस के स्कोर पर बोल्ट के हाथों कैच करा दिया और इसके बाद रियान पराग जब अपना ओवर करने आए पहला ओवर, तो उनका पहला ओवर बहुत ही महंगा साबित हुआ। इस ओवर में पंत ने दो छक्के और एक चौका लगाया और कुल बाईस रन बटोर लिए। लेकिन कुछ देर बाद ही ऋषभ पंत भी आउट हो गए। ऋषभ पंत ने एक हवाई शॉट खेला और Devdatt पडिक्कल ने उनका एक शानदार कैच पकड़ लिया। पंत 24 गेंद पर 44 रन बनाकर आउट हो गए और इस मैच में शार्दुल ठाकुर रन आउट हो गए। चहल की गेंद पर अक्षर पटेल बोल्ड हो गए और इसके बाद आखिरी ओवर में यहाँ पर दिल्ली को जीत के लिए 36 रन की ज़रूरत थी और दिल्ली की तरफ से रोवमैन पॉवेल क्रीज पर थे, तो वहीं राजस्थान ने ओबेड मकाय को गेंद थमाई और पावेल ने इसके बाद शुरू की तीन गेंदों पर तीन छक्के जड़ दिए। हालांकि मकॉय की तीसरी गेंद पर पावेल की कमर ऊंचाई पर गई। इस पर डगआउट में बैठे दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान ऋषभ पंत और बाकी खिलाड़ियों ने नो बॉल की मांग की और थर्ड अंपायर की मदद मांगी, लेकिन फील्ड अंपायर ने ऐसा नहीं किया। इसके बाद पंत ने इस पर नाराजगी जताते हुए पावेल और कुलदीप को मैदान से बाहर आने का इशारा किया। इस पूरी घटना की वजह से मैच थोड़ी देर तक रुका रहा। जल्द ही अंपायर और राजस्थान के खिलाड़ियों द्वारा पंत को समझाने के बाद मैच दोबारा शुरू हुआ। हालांकि पावेल अगली तीन गेंदों पर सिर्फ दो रन ही बना पाए और आखिरी गेंद पर आउट हो गए और दिल्ली यहां पर पंद्रह रनों से हार गई। तो दोस्तों ये थे आज के मैच के कुछ हाईलाइट टर्निंग पॉइंट जिनको मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बता दिया। यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।